तो गड़्े का गुनाह पती पर F.I.R. दरसल ये गड़्ा नहीं है, सिस्टम के गड़्े के लिए सिंबॉलिक शब्द है. इन दौर में दो पईया वहन से जा रहे हैं, तो गड़्ों से दूर रहना होगा, वरना हमारी मुहिम के साथ जुड़ना होगा. आप पर भी F.I.R. हो सकती है, अगर आप गड़्े की वज़े से गिरे चोट आई, तो जिम्मेदारी किसी और की नहीं होगी, खुद आपकी होगी, पुलिस F.I.R. दर्ज कर सकती है, इन दौर में ऐसा ही हुआ, महिला बाइक से गिर कर घायल हो गई, कोमा में चली गई, पु पर भी पर गड़्े की थी, सिस्टम की थी, गड़्े की वज़े से हाथसा हुआ, लेकिन पुलिस ने महिला के पती के खिलाफ, लापरवाही से गाड़ी चलाने का मामला दर्ज कर लिया, इन दौर की सड़कों पर जगा जगा गड़्े हैं, जादातर जगाओं की सड़कों को भरने की जगह, अब गाड़ी चलाने वाले पर F.I.R. दर्ज की जा रही है, फर्यादी गुनेहगार हो जाए, ऐसा कार नामा किया है, इन दौर कुलिस ने, वह! पत्नी गड़्े में गर गई और उसको चोटाई जिससे की पुमा में चलेगी, तो फिलाल पती के खिलाब लापर भाई पूर गाड़ी चलाने का के सड़की जाकर इन्वेस्टिकिशन में लिया गया है, मिशित तो उससे अभी चुकी फिलाल तो तेजी से चलाता है, लाप परवाई उसकी पाई गई है, लेकिन अब गड़े जो किस तरह के है, गड़े कहां पर थे, क्या इसी की लापरवाई थी, या पर जो जिस एजनसी के बड़ा गड़े बनाए गये थे, उसकी विजाच की जाएगी, बड़े बड़े जिम्मेदार नेता, अभीनेता, संत, च चलेंगे, मिठलेश ये अपने आप में एक अनोखा मामला है, कि गुना सिस्टम के गड़े का और FIR फर्यादी पर, मिठलेश बिल्कुल सही का आपने कि गुना है सिस्टम का और FIR किसी और पर, एक कहवत है न, करे कोई और, भरे कोई और, तो इंदोर में नजर भी आई है, और इंदोर के लिए तब ये खबर बड़ी देखने वाली है, लोगों को ये खबर देखनी चाहिए, समझना चाहिए, कि इंदोर की एक तस्वीर है, जो इस बिल्कुल मैं आपको नस्दीक से दिखाऊंगा, अपने कैमरा मैं जगलस से कहऊंगा, बिल्कुल नस्दीक से दिखाए, ये सड़क पे आपको पूरा पानी नजर आएगा, और ये पूरा पानी है, क्योंकि इस पूरे सड़क में असा हुआ है, वो गड़ा कही हो नहीं, वो गड़ा बियाटियस कोरिडोर के अंदर है, नगर निगम की जिम्मेदारी बनती है, बड़ा गड़ा है, पती पत्नी को बैठा कर अपने बच्चे वो दिखाने के लिए गए थे, ऑस्पिटल से घर लोट रहे थे, गड़े पू पत्नी को डाइवर्ट कर दिया, क्या बियाटियस से जाएए, वो भी बियाटियस से जा रहे थे, और एलाइजी चौराये के पहले गड़े में, उनकी गाड़ी जाने से उनकी पत्नी गिर गई और पत्नी कोमा में है, इलाज चल रहा है, पुलिस मामला जो है, थाने तेक प लूग जोड़े उनका भी बहुत बहुत धनेवाद झाल झाल